दोस्तों ये वाले chuje हमारे पास, ये देखो कितना घबरा रहे, ओ भाई ओ भाई दबक के बैठ गया है ये वाला, ये वाला। और ये देखिए इसके बाद इधर साइड पे टोटल 29 chuje निकले हमारे पास इंक्यूबेटर में। कौन से इंक्यूबेटर में? ये वाले इंक्यूबेटर में। यहाँ पे देखिए आज सुबह ही निकले। तो हम क्या करें इनको, ये वाले ब्रूडर कहते हैं इसको। इसकी लंबाई देखिए इधर 2 से 2.5 फीट की लंबाई रहेगी और ये साइड पे 1.5 फीट की आड़े में रहेगा ये, इस तरीके का। नहीं तो इस तरीके की टीन भी बना ले सकते हो, थोड़ा नज़दीक, जैसे कि यहाँ पर जो जगह देख रहे हो आप, इतनी जगह में आराम से 30 chuje मारते हैं। तो हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे ये वाले बड़े वाले चूज़ों को एक बार देख लो। बात करी तो भाई खतरनाक डर गए। ये कलर की खूबसूरती देखो, ये वाला चूज़ा बड़ा हुआ तो मस्त होगा यार, ग्रे कलर में। तो ये 27 का बैच है मेरे ख्याल से, एक दो chuje कम ज़्यादा रहेंगे। लाइट चले गई है, लाइट गए तो कुछ फ़र्क पड़ता है क्या भाई? देखो आधा घंटा एक घंटा गए तो भी कुछ नहीं होता मेरे भाई। ये चूज़ों को उतना फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि थोड़ा गर्म रख दिए तो बस है हम। तो यहाँ पर अभी हम इनको क्या खिला रहे हैं, स्टार्टर फीड खिला रहे, इधर पानी दे रहे। एक दिन फ्रेश पानी देते हैं हम, एक दिन ब्रूटान वाला पानी देते हैं। भाई कैसे संभालते हैं आप बच्चों को बोली तो, ये बच्चों के ऊपर मैं आपको डेली सिखाऊंगा आज से videos, 1 मिनट या 2 मिनट का वीडियो इसके ऊपर भी आता। तो यहाँ पे हम कैसा बनाएं देख लो अच्छे से। इस तरीके का एक कॉटन, जो कॉटन बॉक्स को ले लिए, इस तरीके से बना दिए, रख दिए। और 1 से 1.5 बालिश यहाँ पे देखो, 1.5 बालिश हाइट पे मैं क्या कर रहा हूँ, बल्ब लगा दिया हूँ, 100 बत्ती का बल्ब बस। और खाने में क्या दिए हम यहाँ पर देखो अच्छे से देखो मेरे भाई, ये वाला स्टार्टर फीड है। आपको ये स्टार्टर फीड चूज़ों के लिए, murgi के बच्चों के लिए स्टार्टर फीड दो बोल के कहाँ पे बोलना है, आपके आसपास की जो जानवरों की फीड की यानी दाने की शॉप रहती उसमें मिल जाता। अगर से नहीं मिल रहा, हमारे आसपास में कोई शॉप नहीं मिल रही भाई, क्या करना बोली तो सर्च करना। किसमें सर्च करना, नेट पे डायरेक्ट सर्च करो Poultry फीड स्टार्टर फीड बोल के, ठीक है। Poultry स्टार्टर फीड बोल के सर्च करी तो अमेज़ॉन में हो जाए या फ्लिपकार्ट में हो जाए आ जाता, वहाँ से आप बुक करके ला ले सकते हो आसानी से। बाद में ये मत बताना कि आपके chuje मुरुचे होते रहे तो उन्हें तो पंख ढीला छोड़ते रहे तो भाई क्या करना यार बोल तो, chuje एक बार सुस्त हुए तो उनकी ग्रोथ रुक गए तो फिर रिकवर होने बहुत मुश्किल होता। इसीलिए जैसे बताता उसी करते जाओ। आज पहला दिन है इनका, पहले दिन में क्या करें हम, यहाँ पे दाना दे दिए, 140 ग्राम्स दाना दे दिए। एक गिलास, ये वाली गिलास यहाँ पर देखो, ये गिलास में 140 ग्राम्स आ जाता लगभग, तो हम 140 ग्राम दे दिए। और पानी में क्या दिए, पानी का इस तरीके का एक बर्तन है, ऐसा नहीं है बॉक्स आपके पास तो क्या करो एक कटोरा रख दो। अगर से चूज़ा वो कटोरे में उतरा तो वो उसमें गिर कर नहीं मरना चाहिए, यानी उसकी हाइट ज़्यादा नहीं रहना है, वो चले भी जाए वो कटोरे में तो बाहर निकल के आना है, उस तरीके की हाइट का एक कटोरा रख दीजिए। यानी ऐसे बर्तन में भी पानी रख दे सकते हो, यानी थोड़ा छोटे बर्तन में। इतना बड़ा बर्तन ला के इसमें रख के पानी डाल दिया तो क्या होता, आधी जगह वो बर्तन को ही चले जाती, इसलिए थोड़ा बर्तन रखिए। तो पानी में क्या डालना, खाना तो हो गया, बल्ब भी हो गया, जगह भी हो गई, फिर पानी में क्या देना। ये देखो 500 ml यानी आधा लीटर पानी ले लो 31 बच्चों के लिए, आधा लीटर पानी ले लो। ले ली के बाद क्या करना, क्या करना बोलते चलो दिखाता हूँ। भाई ऐसे chuje निकलते ना, चाहे Murgi के नीचे निकलो या इंक्यूबेटर में निकलो, तो आपको भाग के जाके दुकान से गुड़ ला लेना। गुड़ कौन सा रहता है, खाने वाला गुड़ यार, वो जो मीठा रहता है। अभी इसको मैं पाउडर कर दिया हूँ ताकि मिलाने आने के लिए। यहाँ पर देखो अच्छे से बता रहा हूँ, जो मीठा गन्ने का गुड़ रहता है ना, वही शॉपों में मिलता है ना, वो गुड़ ला लेना है। लाकर क्या करना, हाँ 29 बच्चे निकले ना, 29 ग्राम्स गुड़ ले लेना। जो शॉप में काउंटर पे रख दो, 29 ग्राम्स कितना हो रहा है वो अंदाजे से हमेशा आप डाल सकते हो, ठीक है। 29 ग्राम गुड़ लाना, डाल देना पानी में मिलाकर। जो बॉटल दिखाया हूँ मैं सेम उसी तरीके के 500 ml पानी में या 250 ml पानी में मिला दो। पानी थोड़ा कम ज़्यादा हो तो चलता है, वो पानी हो गए तलक बच्चों को ही रखो, ठीक है। चलो अभी फार्म के पास चलते हैं फिर।
वाले चूज़ों का ना 24 आवर्स कंप्लीट हुआ, यानी एक दिन कंप्लीट हुआ है। सुबह हम क्या करे थे, 140 ग्राम दाना डाले थे स्टार्टर फीड यहाँ पर 29 चूज़ों को। तो ये 29 chuje मिलकर 140 ग्राम्स दाना कंप्लीट नहीं करे आज। और यहाँ पर 500 ml यानी आधा लीटर पानी डाले थे हम, इसमें आधा कंप्लीट कर दिया, आधे से ज़्यादा यानी 300 ml पानी कंप्लीट करे। ये 300 ml पानी में 200 ml पिए होंगे और 100 ml evaporate हो गया होगा गर्मी की वजह से। तो अभी आज पहला दिन तो ये है। और यहाँ पर देखो एक चूज़ा निकलना ही मतलब कि थोड़ा कमज़ोर निकला है मेरे भाई, क्या उसको चलने नहीं आ रहा है। देखते हैं, कोशिश करते हैं हमारी पूरी की बचाने की।